नमस्कार साथियों, एक बार फिर मैं CADeepankarSamaddar, चार्टर्ड अकाउंटेंट, आपका दोस्त और बिजनेस ग्रोथ एसोसिएट। आज Cooperative society के बारे में आज बात करने वाले हैं। Cooperative society के बारे में काफी सारे कमेंट आप लोगों से आए हैं, तो मैं Cooperative society की सीरीज या फिर उसके बारे में बहुत सारे इंफॉर्मेशन देने वाला हूं और हो सके तो उसकी ट्रेनिंग भी मैं जरूर चालू करूंगा, लेकिन आपकी बेसिक अंडरस्टैंडिंग जब हो जाएगी उसके बाद। तो Cooperative society जब भी हम लोग बोलते हैं तो उसके बहुत सारे प्रकार होते हैं, आपको पता है। Cooperative society क्या है सबसे पहले ये समझे। Cooperative society के एक्ट को समझते हैं। Cooperative society हर स्टेट के Cooperative society एक्ट से संचालित होता है। एक बार फिर से, Cooperative society हर स्टेट के कोऑपरेटिव एक्ट के अनुसार चलता है। हर स्टेट का Cooperative society एक्ट सिमिलर तो रहता है, लेकिन उसमें कुछ कुछ चीजें अलग भी रहती हैं, राइट। तो इसमें मैं आपको बताना चाहता हूं कि Cooperative society बहुत नया कंसेप्ट नहीं है, बहुत पुराना कंसेप्ट है। जहां जब पहले भी मिल, मिल के कोई काम करते थे तो वो कोऑपरेशन बोलते हैं। जब भी हम लोग मिल के कोई काम करते हैं तो उसको क्या बोलते हैं? कोऑपरेशन उसको बोलते हैं। तो Cooperative society कॉपरेशन वाली बात है, राइट। तो यहाँ पर हमारे कंट्री में पहले से ही एग्रीकल्चर में, फूड में, फाइनेंस में, हेल्थ केयर में, ये सारे जगह पे कोऑपरेशन वाली, अ, कंसेप्ट होती है और ये पूरा वैश्विक कंसेप्ट है, यूनिवर्सल कंसेप्ट है। Cooperative society का फीचर क्या-क्या होता है ये मैं आपको पहले बताता हूं ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए कि कोऑपरेटिव सोसाइटी, क्योंकि हर कोई ये बोलता है sir credit cooperative society बनाना है, multi state credit cooperative society बनाना है, मल्टी स्टेट सोसाइटी बनाना है, लेकिन क्यों बनाना है, वो होता क्या है, उसमें फर्क क्या होता है, ये हमको पता ही नहीं है। यस और नो? अगर यस है तो नीचे कमेंट में डालना यस, और नो है तो नीचे कमेंट में डालना, राइट। तो आगे बढ़ते हैं। फीचर्स क्या है Cooperative society के? सबसे पहले it is compulsory for the cooperative society to get registration. इसका मतलब हम लोग तब तक उसको Cooperative society नहीं बोलेंगे जब तक वो रजिस्ट्रेशन नहीं ले लेता, राइट। और cooperative society is a separate legal entity, एक अलग से लीगल व्यक्ति है और उसका पैन कार्ड भी अलग से बनता है। क्या होता है? उसका पैन कार्ड भी अलग से बनता है। मैं यहां लिख दे रहा हूं पैन कार्ड सेपरेट, राइट। तो इससे आप समझ जाएंगे। तो उसके बाद दूसरा पॉइंट है, it does not get affected by the entry और एग्जिट ऑफ इट्स मेंबर। इसका मतलब जैसे वो एक, एक लीगल एंटिटी एक घर के जैसा होता है, घर अपने जगह खड़ा रहता है और उसमें मेंबर्स आते जाते हैं, उसी तरीके से हमारा जो ये Cooperative society है वो एक लीगल एंटिटी बन गया है। कोई मेंबर आया और कोई मेंबर बाहर चला गया, उससे कोई भी दिक्कत नहीं है। किस, किसको? हमारे Cooperative society को। तीसरा चीज है, there is limited liability of members of cooperative society. तो यहां पर अनलिमिटेड लायबिलिटी नहीं है, लिमिटेड लायबिलिटी। और लिमिटेड लायबिलिटी कितना है? जितना उसने पूंजी सब्सक्राइब किया या फिर दिया है। Cooperative society में भी कैपिटल होता है। एक बार फिर से बता दूं, Cooperative society में भी कैपिटल होता है, तो उसमें कैपिटल में जितना आपका पूंजी है केवल उतना ही आपका दायित्व है, उससे ज्यादा आपका दायित्व नहीं है। तो इसका क्या मतलब है, क्या हम लोग फ्रॉड कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं, फ्रॉड नहीं करना है, कोई गलत काम नहीं करना है। लेकिन कभी भी अगर आपसे कॉस्टिंग मांगी जाए, अगर आपके सोसाइटी बोलती है कि आपको पैसा जमा करना ही पड़ेगा, तो जितने का शेयर आपने लिया उतना ही पैसा आपका लायबिलिटी, उससे ज्यादा नहीं है। बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। नेक्स्ट है, ये जो रहता है Cooperative society, ये मैनेजिंग कमेटी रहती है जिसका इलेक्शन होते रहता है as per act of the society. Society के एक्ट के अनुसार मैनेजिंग कमेटी जो रहती है वो बनती है, गवर्निंग बॉडी बनती है, उसमें प्रेसिडेंट, सेक्रेटरी, ट्रेजरर और जो जो पोस्ट होते हैं अपने काम करने की सुविधा के लिए वो सारे पोस्ट वो बनाते हैं, उसका इलेक्शन होता है और इलेक्शन होने के बाद में फिर उन लोग कार्यभार संभालते हैं उतने पीरियड के लिए, राइट। और Cooperative society का जो प्रिंसिपल है म्यूचुअल हेल्प का है, मतलब एक दूसरे के हेल्प, हेल्प का है, वेलफेयर का है। इसीलिए ये जो प्रिंसिपल है ये पूरे वर्किंग में दिखाई देती है। इसका मतलब जो काम करने का तरीका हर जगह पर म्यूचुअल हेल्प की का जो कंसेप्ट है वो दिखता है। और अगर कोई भी सरप्लस या फायदा आता है इस Cooperative society में, अगर कुछ फायदा आता है तो वो फायदा किसके लिए बनेगा, वो उसके जो मेंबर्स है वो मेंबर्स को डिस्ट्रीब्यूट होंगे या डायरेक्टली या इनडायरेक्टली उनके फायदे के लिए ही यूज किए जाएंगे। ये है आपका स्पेसिफिक फीचर्स Cooperative society के, राइट। अब उसके आगे बढ़ते हैं, types ऑफ Cooperative society क्या है, ये चीज ध्यान से आपको सुनना है, right. Types of cooperative society, सबसे पहला प्रोड्यूसर Cooperative society. अब क्या होता है, छोटे छोटे जो प्रोड्यूसर होते हैं, चाहे वो किसान हो, चाहे वो दूध वाले हो, चाहे कोई भी हो, जो प्रोडक्शन करते हैं, तो उन लोग क्या करते हैं कि इतने छोटे हो जाते हैं कि वो रेट का नेगोशिएशन नहीं कर पाते, उनसे जिस मूल्य पे आ, कम से कम मूल्य पे लोग ले ले परचेज कर लेते हैं, तो इनको प्रॉब्लम हो जाती है। तो अगर ये मिल कर रहे हैं और एक साथ सारे लोग इकट्ठा करके चाहे दूध बेचें, चाहे वो एग्रीकल्चर का प्रोडक्ट बेचें, कोई भी चीज अगर मिलकर करते हैं तो ये पूरा प्रोड्यूसर का कोऑपरेटिव बन जाता है। एक जगह पर इकट्ठा करते हैं और इकट्ठा करके उसको सेल करते हैं। अब जैसे केरल हम गए थे कुछ, आ, कुछ सालों पहले, तो वहां पर कोकोनट का Cooperative society अलग से है, वहां पे कोकोनट का Cooperative society है, वहां पे कच्चा कोकोनट मतलब नारियल वहां पे आपको जमा करना है, उसके बदले आप तेल लेकर जा सकते हो। उसके बाद वो जो नारियल वहां जमा हो, जमा होता है उस नारियल को पूरा निकाला जाता है, उसके पूरे छिलके को निकाला जाता है, फिर उसका तेल निकालने की व्यवस्था करते हैं, वो छिलके का भी कुछ प्रोडक्ट बनाते हैं, उसको भी सेल करते हैं, हर चीज यूज करते हैं उन लोग नारियल का। और जो नारियल जमा करता है या तो उसको दो ऑप्शन देते हैं, आप पैसा लेकर जाओ, उसका एक रेट फिक्स कर लेती है कोऑपरेटिव, वो जो सारे लोगों के लिए सेम रहता है, टाइप ऑफ प्रोडक्ट के हिसाब से वो रेट तय कर लेते हैं, वो रेट सबके लिए सेम होता है, वो उनको या तो पैसा दे देते हैं या फिर अगर वो ऑयल लेना चाहें, जो तेल निकालते हैं उन्हीं के Cooperative society के सहयोग से वो उनको दे देते हैं। तो इसको बोलते हैं प्रोड्यूसर Cooperative society, राइट।
दूसरा है कंज्यूमर कोऑपरेटिव। कंज्यूमर कोऑपरेटिव क्या होता है? These businesses are owned and governed by customer of a particular area. कई बार क्या होता है कि कुछ लोग कस्टमर को दबाने की कोशिश करते हैं। अभी प्रोड्यूसर में मैंने क्या बोला, कुछ लोग प्रोड्यूसर को दबाने की कोशिश करते हैं, तो उससे ये प्रोड्यूसर का कोऑपरेटिव का निर्माण हुआ। अब कस्टमर लोगों को दबाते हैं, कुछ कुछ लोग ऐसे रहते हैं जो कस्टमर से एकदम अंधाधुंध रेट लेते हैं और अलग-अलग कस्टमर से अलग-अलग रेट लेते हैं, कस्टमर परेशान हो जाते हैं। कस्टमर क्या करता है, अपना एक कोऑपरेटिव बना लेते हैं, क्योंकि सबका नीड, सबकी जरूरत एक पर्टिकुलर चीजों की है। सपोज करो कि डेली नीड के 10 सामान है जो कि कस्टमर को चाहिए, लेकिन वो अलग-अलग रेट पे प्रोवाइड करने वाला कभी भी अपने मन मर्जी प्रोवाइड करता है। तो कंज्यूमर अपना cooperative society बना सकता है, वो सही जगह से परचेज कर सकता है, उसके बाद अपने मेंबर्स को डिस्ट्रीब्यूट कर सकता है। वो परचेज उसने 10 रुपए में किया, हो सकता है 11 रुपए में अपने मेंबर को डिस्ट्रीब्यूट करता हो, लेकिन अगर, अगर बाहर से डायरेक्ट कस्टमर लेता हो सकता है 15 रुपए उसको पड़ रहा था। तो क्योंकि वो cooperative society में एक यूनिटी के साथ काम करते हैं तो उनको कम भी पड़ा और 1 रुपए की बचत भी हो गई सोसाइटी को, और वो जो बचत होगी वो सोसाइटी के डेवलपमेंट के लिए और अपने मेंबर के डेवलपमेंट के लिए यूज करते हैं। अब बारी है तीसरे वाला, जो कि क्रेडिट Cooperative society है। ये आप लोग बहुत सुनना चाहते हो तो इसके बारे में ध्यान से सुन लो। क्रेडिट Cooperative society क्या होता है? ये मेंबर ओन्ड फाइनेंशियल कोऑपरेटिव है। इसका मतलब जितने लोग मेंबर बनते हैं उन्हीं लोग पैसा लगाते हैं Cooperative society में। जिनके पास सरप्लस पैसा है वो अलग-अलग तरीके से पैसा लगाते हैं, चाहे वो डेली डिपॉजिट करें, चाहे फिक्स डिपॉजिट करें, चाहे एमआईएस मंथली इनकम के लिए डिपॉजिट करें। डिपॉजिट का कोई भी स्कीम उन लोग बना सकते हैं अपने अनुसार, और वो डिपॉजिट की स्कीम के अनुसार मेंबर बना लिए, सारे मेंबर्स लोग से वो डिपॉजिट लेते हैं। डिपॉजिट सपोज करिए 10 लाख रुपए डिपॉजिट हुआ, अब इसी 10 लाख को अपने ही मेंबर जो कि काम करने वाले हैं, सारे काम करने वाले होंगे नॉर्मली, तो जो अपने ही मेंबर को बिजनेस के लिए या उनके पर्सनल नीड्स के लिए जरूरत होगा उनको फाइनेंस करते हैं। अब जितना परसेंट इंटरेस्ट इन्वेस्ट करने वाले को देते हैं उससे 1-2% ज्यादा में जो लोन लेता है उसको देते हैं। तो ये जो बीच का 1-2%, 2.5%, 3% बचता है, ये हो गया प्रॉफिट इस क्रेडिट Cooperative society का। और ये प्रॉफिट को भी कोऑपरेटिव के फायदे के लिए, कोऑपरेटिव के मेंबर्स के बेनिफिट के लिए ही यूज करना है। कोऑपरेटिव का मतलब ये होता है कि जो भी फायदा होगा वो सबका, अगर कोई नुकसान हुआ तो भी सबका, राइट। चौथा चीज है, अब क्रेडिट कोऑपरेटिव के बारे में आगे भी अलग-अलग वीडियो में बहुत विस्तार में समझेंगे, बट अभी ये क्लासिफिकेशन समझना जरूरी है। मार्केटिंग Cooperative society भी होता है। ये मार्केटिंग Cooperative society भी प्रोड्यूसर Cooperative society के जैसा ही है, बस फर्क इतना है कि जो प्रोड्यूसर Cooperative society है उन लोग कुछ उपज करते हैं या कोई चीज बनाते हैं या फिर कोई चीज पैदावार करते हैं, लेकिन मार्केटिंग वाले कोई, कोई सामान है जिसको बेचना चाहते हैं तो उसके लिए इन लोग क्या करते हैं, सही रेट में बेच पाए, सही रेट में बेच पाए, उसके लिए ये मिलकर एक सोसाइटी बनाते हैं। तो सही रेट में सामान बेचने के लिए भी सोसाइटी बना सकते हैं। और मैं इसके बाद, अच्छा इसमें देखिए क्या फायदा होता है सही रेट में बेच पाने के लिए। अब हो सकता है ट्रांसपोर्टेशन का फायदा उनको लेना हो, तो अगर मेरा सामान थोड़ा सा और मैं बहुत दूर सामान बेचना है तो अकेले को ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस लग जाएगा। लेकिन अगर दस जन मिलकर करें तो एक पूरा ट्रक हायर कर सकते हैं और, और वो जो भी खर्चा है वो दस लोगों में बढ़ सकता है। पैकेजिंग का फायदा हो सकता है, वेयर हाउस सब मिलकर बना सकते हैं या फिर मिलकर वेयर हाउस किराए पे ले सकते हैं। इस तरीके से जो मार्केटिंग वाले रहते हैं, मार्केटिंग कोऑपरेटिव वाले, उनको फायदा हो सकता है। इसमें मेडिकल वाले भी हो सकते हैं जिनको वेयर हाउसिंग, डीप फ्रीजिंग की जरूरत होती है, सब्जी वाले हो सकते हैं, और भी कोई सामान जो सामान सीजनल होता होगा तो सीजनल वाले सामान भी ले सकते हैं। किसी भी प्रकार का सामान जिसको बेचने के लिए मिलकर कोऑपरेटिव बनाते हैं ताकि उनको ट्रांसपोर्टिंग, पैकेजिंग, वेयर हाउसिंग या फिर और भी बहुत सारे जो खर्चे एक जन को लगते थे वो दस जन में बढ़ जाएंगे, तो वो मार्केटिंग Cooperative society बना सकते हैं, राइट। नेक्स्ट है housing cooperative society. Housing cooperative society क्या है? To help people with limited income to construct houses at reasonable cost. आप देखेंगे बॉम्बे और काफी सारे शहरों में हाउसिंग Cooperative society बनता है। वहां पर सोसाइटी बनाते हैं और सोसाइटी पूरा बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन करती है। कंस्ट्रक्शन करने के बाद में वो जो सोसाइटी के मेंबर रहते हैं वही मालिक रहते हैं। मतलब सोसाइटी में मेंबरशिप अगर आपने लिया तो आप वहां पे मालिक बन गए। जब भी आपको फ्लैट बेचना है या फिर घर बेचना है बोलेंगे ना, तो आपको मेंबरशिप बेचना है एक्चुअली। और ये हाउसिंग Cooperative society बनाने का फायदा क्या रहता है कि उसको एक लीगल शेप दिया जाता है उस पूरे कॉलोनी को, उस पूरे बिल्डिंग को मैनेज करने के लिए, और आपस में उन लोग पैसे कलेक्शन भी करते हैं और उससे एक्टिविटीज करते हैं, उसमें उससे सिक्योरिटी की व्यवस्था करते हैं, उससे पानी और मेंटेनेंस की व्यवस्था करते हैं, कल्चर कल्चरल फंक्शंस भी उन लोग करते हैं, और जो अगर पैसे बच गए तो उसको वो संभाल के भी रख सकते हैं और अपने मेंबर्स को बेनिफिट भी प्रोवाइड कर सकते हैं, मेंबर के लिए कुछ प्रोग्राम कर सकते हैं, राइट। तो उसको बोलते हैं हाउसिंग Cooperative society. अब एक चीज मैंने यहां पर ऐड किया है कि हाउसिंग Cooperative society में जैसे हम बार बार ये कह रहे हैं कि मेंबर्स हैं, मेंबर्स हैं, मेंबर्स हैं, तो यहां पर वोटिंग का पावर किस तरीके से होता है मैं आपको बताऊं कि अगर कोई कंपनी रहती है तो उसमें वोटिंग का पावर नंबर ऑफ शेयर्स के हिसाब से होता है। फॉर एग्जांपल मेरे पास 50% से ज्यादा का शेयर है तो फिर मैं जो भी वोट करूंगा ना तो ऐसा समझा जाएगा कि 50% लोगों ने वोट किया है। मेरे पास 60% वोट है और मैंने वोट हाँ बोला, इसका मतलब 60% लोगों ने हाँ बोल दिया। लेकिन Cooperative society में ऐसा नहीं है, वहां पर एक, एक व्यक्ति एक ही वोट देता है, एक व्यक्ति एक ही वोट दे सकता है, चाहे वो कितने रुपए का भी कैपिटल का शेयर उसने लेकर रखा हो, लेकिन वहां पे 10 व्यक्ति हैं तो दसों बराबर है। लेकिन कंपनी वगैरह में ऐसा नहीं होता, राइट। तो ये आप लोगों को मैंने आज बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताया Cooperative society के बारे में, Cooperative society के प्रकार बताए, उसके फीचर्स बताए, और फ्यूचर में आप लोगों को ये क्रेडिट Cooperative society और दूसरे सोसाइटी जो भी आप कमेंट करेंगे नीचे, मैं उसके अनुसार आप लोगों के लिए आगे के video's बनाने वाला हूं। तो comment करना मत भूलिएगा। आप जानते हैं ना मेरा मिशन है हमेशा आप लोगों की मदद करना और समय पर सारी जानकारी देना। बने रहिए मेरे साथ, आपका दिन जबरदस्त और शुभ हो।